नमो बुद्धा है। यह सुत्र उपदेश का नाम है चेतो खिलर। सुत्र क्या नाम है। चेतो खिलर। एक बात याद रहे कि कोई भी उपदेश सुनेगा तो बगवान बुद्ध की वर्ड है। उसलिए हर एक शब्द पर विश्वास रखना पड़ेगा। भगवान बुत ने इस रावास्ति में सूत्र पदेश्तरिया गया है। उन्होंने कहा जो कोई बिख्षु हो या कोई ब्याक्ति हो। अपना मन में चुबने वाले ये पांच प्रकार की काठा नाष्ट नहीं हो गया तो। मन में बंधन होने वाले पांच प्रकार की बंधन भी नहीं नाष्ट हो गया तो। उसको जो कुछ रात या दीन आ जाता है। उसी दीन रात में उनका गुनधरम हमेशा पतन होते रहेगा। कभी वो उन्नती की ओर गुन धरम से ज्ञान से उन्नती की ओर नहीं जा पाएगा। कौन सा ब्यक्ति को? ये पांच प्रकार की काटा चुबने वाले पांच प्रकार की काटा है। वो काटा क्या करना चाहिए? नश्ट करना चाहिए। मन में बंदन होने वाले पांच प्रकार की बंदन हैं, वो भी नाश करना चाहिए। अगर इसे नहीं हुआ तो उनको जो कुछ दीन हो या रात हो वो पतन होते जाएगा, उन्नति के और नहीं जाएगा। उनका मन में चुबने वाली कौन सी पांच प्रकार की काठा है, पहला है, वो ततागत भगवान बुद्ध जी के प्रती सक करता है। ततागत के प्रती स्रद्धान नहीं है, प्रसान्य नहीं होता है। ततागत ने बत्ताया, वो बिक्षु अपना सास्त्र ततागत के बारे में सक करेगा तो, विचकिच्चा करेगा तो, शद्धा उत्पन नहीं करेगा तो, प्रसान्य नहीं होता ततागत के प्रती। एसे प्रसान्य नहीं है तो, उनको क्लेस गंदिगी को मिटाने वाले वीर्य, आरद्ध वीर्य, धर्म की रास्ता पे आने का आरद्ध वीर्य, उत्पन नहीं होता है। एसा है तो, आरद्ध वीर्य, धर्म की रास्ता पे जाने वाले वीर्य, उत्पन होने का पहला कारण क्या है। शद्धा ततागत के प्रती प्रसान्य नहीं है। मानमी गहरा वीर्य के साथ आरद्ध वीर्य, आरद्ध वीर्य मतलब शुरुआत किया हुआ वीर्य, बार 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 वो रोपता नहीं है। मेहनत करने वाले वीर्य उसके पास नहीं आएगा तो, वैसा होने का पहला काटा है, जो क्या होता है। चुबता है। पहला काटा उसको चुब गया। कैसे। श्राद्धा नहीं है। किन के प्रती। बागवान बुद्धिगर प्रती। पिछले कुस दीन पहले हम आप लोग बताय थेना बुद्धान से द्यान करना चाहिए। बगवान बुद्ध को दीन रात सेवा करना चाहिए। प्यार करना चाहिए बगवान बुद्ध को और क्योंकि बगवान बुद्ध के प्रति प्यार है तो प्रसानता है तो पोटो वरकिंग है काम कर रहा है आरदवीर उत्पन हो जाता है अगर आप लोग आरदवीर नहीं करता है मतलब आपका स्राद्धा कामी है मन में आता है हमक तो पहला कारण है, दुसरा कारण है, वो धरम को सक करता है, विचकिच्चा करता है, धरम के प्रति सद्धा में नहीं आता है, धरम के प्रति प्रसान नहीं होता है, वो ब्यक्ति अगर धरंग के प्रति सक करेगा तो विचकिच्चा में आगया तो धरंग के प्रति सद्धा में नहीं आया तो प्रसन नहीं हुआ तो उनको भी क्लेश गंदगी को राग द्वेश मोहक मिठाने का वीर्य उत्पन नहीं होता है आरद विर्य उत्पन नहीं होता है मन की गंदगी को मिठाने का आरद विर्य नहीं उत्पन होगा तो उसका कारण है एक खाटा चुबता है वो कौन सी काटा है? तथा आगद भगवान बुद्ध की धर्म के प्रती वो स्रद्धा नहीं है, विश्वास नहीं है, विचिकिच्चा है, प्रसान नहीं है, वो दुसरा कारण तिसरा कारण है आरे श्रावक संग के बारे में श्रद्धा नहीं है आरे महा संग के बारे में विचिकिच्चा है श्रद्धा में नहीं आता है प्रसान नहीं होता है ऐसा है तो आरे महा संग के बारे में विश्वास नहीं हुआ तो विचिकिच्चा हो गया तो सक, तता आर्य महा संग के बारे में श्रद्धा में नहीं आया तो प्रसन नहीं हुआ तो उनको मन में उत्पन होने वाले क्लेस गंदगी को मिटाने का आरद वीर्य उत्पन नहीं होता है, वो धर्म पे देर होता है, यह से है तो मन की गंदगी को मिटाने वाले वीर्य नहीं पन होगा तो उसके लिए तिसरा कारण क्या है आर्य महासांग के प्रति श्रद्धा नहीं है चोता है चोता है वो सिक्षा के बारे में विश्वास नहीं है सिक्षा मतलब सील के बारे में सील के बारे में विश्वास नहीं है सील के बारे में विश्वास नहीं है सील के प्रति श्रद्धा नहीं है भागवान बुद्ध ने बता है सील को बहुत इज्वास नहीं है वो सील के बारे में प्रसानता नहीं है जो कोई प्याकती सील के बार में विश्वस नहीं हुआ तो सील के बारे में प्रसनता नहीं हुआ तो सील के उपर शद्धा में नहीं आया तो सील के प्रति विच्गिच्चा है तो वो भी अपना मन की क्लेश गंदगी को राग द्वेस मोह को मिटाने के लिए उनका मन में आरद्वीर्य उत्पन नहीं होता है बार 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 वीर्य करने का आरद वीर्य नहीं उत्पन होता है क्योंकि ऐसा होने का कारण है उसको उसका मन में एक काटा चुब गया वो कौन सी काटा है सील के बारे में स्रद्धा, प्रसन्नता, विश्वास नहीं है पंचमा कारण है वो व्यक्ति अपना सब्रमचारी, सब्रमचारी मतला साथ में रहने वाले बहनते लोग आप लोग ले लेंगे तो आप सबी लोग बहनते लोग को उपा सक लोग अपना साथ में रहने वाले लोगों के साथ गुसा से रहता है अमनाप है, मनाप नहीं है हमेशा ग्रिना मन से रहता है साथी लोगों के साथ एस है तो जो कोई ब्याक्ती अपना साथ में रहने वाले आरे मित्र लोगों के साथ, कल्यान मित्र लोगों के साथ गुसा करेगा तो प्रसन्नता नहीं होगा तो एदम ग्रिनामन से रह जाएगा तो उस समय में भी उनको अपना मन की क्लेश्ट गंदगी को मिचाने का वीर्य उत्पन नहीं होता है। बार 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 वीर्य करने का हिम्मत नहीं होता है। वो जिस कारण से वो धर्म की रास्ता पे नहीं आता है। वो एसा एक काटा चुब जाता है। वो काटा क्या है। अपना साथी खल्यार मित्र रोगों की साथ क्रोधित मन से रहते हैं। गुसा करता है। साथ में नहीं रहता है। इसी प्रकार पांच कारण, पांच काटा उसका मन में चुब गया है। उसका मन में कोंसी पांच बंधन संपोर रुप से नश्ट नहीं हुआ है। पहला है, वो पांच काम गुन के बारे में राग नहीं मिटाया है। प्रसानता नहीं मिटाया है। पांच काम के प्रती आशा दूर नहीं किया है। पांच काम के प्रती प्रेम दूर नहीं किया है। प्रेम के साथ थे पांच काम के प्रती। पांच काम के प्रती बहुत फ्यासा है। फ्यासा मतला पांच काम को फाने का इच्चा बहुत थे। पांच काम के प्रती दम गरम मुत्पन हो गया। सरीर गरम हो गया पांच काम के प्रती। उसको चाही पांच काम। तृष्णा नहीं मिठाया पांच काम के प्रती। इसी प्रकार जो कोई विक्षु हो या जो कोई व्याक्ती हो पांच काम के प्रती। राग दूर नहीं किया तो और पंच काम प्रती आसा से रह गया तो प्रेम से रह गया तो प्यासा हो गया तो पंच काम को पांच काम को पांच काम को पांच काम को पांच काम का उसको क्या कहता है। सरीर एकदम सरीर चाहता है पंचकाम वैसा हो गया तो त्रिश्णा में आ गया तो वो है उनको क्लेस गंदि के मिटाने के लिए बार बार वीर किरने के लिए आरद वीर किरने के लिए उनसका मन आता नहीं है यानिका उसका मन में बार बार वीर किरने का हिम नहीं होता है जिसका मन में क्लेस गंदगी है क्लेस गंदगी के मिटाने का वीर के साथ साथ आरद वीरे के साथ साथ प्रसान मान से धर्म की रास्ता पे नहीं आने का पहला बंधन है जो नाश्ट नहीं हुआ वो क्या है पंचकाम गुन के प्रती राग दूर नहीं किया समझ में आ गया है सब को समझ में आ गया है समझ में है पांच काम जानता है ना? रूप, शाब्द, गंद, रासर, श्परसर. ये पांच का मालिक कौन है? मन. सब कुछ पांच काम, सोचे, आपका मन में आ गया, हम एक मुबाइल खारिद लेंगे. पांच काम है वो भी. मुबाइल खारिद लेंगे लिए बहुत सोच था है, चिंतन करता है, प्रयास करता है, वो हार एक चीज में से उसका मन पतन होते जाता है. आस चरहे ना? दूसरा है, सरीर के बारे में राग दूर नहीं किया है. सरीर के बारे में आशा से रहता है. सरीर को बहुत प्रेम करता है. सरीर के बारे में बहुत प्यासा है. गर्म है. इसी प्रकार जो कोई बिक्षू है या कोई भी हो सरीर के बारे में इसी प्रकार राग से रह जाएगा तो आसा से रह गया तो प्रेम से रह गया तो सरीर के प्रती प्यासा है तो लालची है तो उनका मन भी कलेस गंद के कुमिटाने के लिए बार बार वीरे करना ना मुंकिंग है वीरे नहीं कर पाता है मन वीरे करने के लिए लगता नहीं है क्योंकि वो अपन सरीर को प्यार करता है वो दूसरी बंदन है तिसरी बंदन है रूप के बारे में रूप के बारे में वो राग से युक्त होता है रूप क्या है पतवियापते जुआयस जो कुछ बना उसको रूप कहता है जो कुछ हो रूप संसार में रूप के बारे में वो रागी मन्स रहता है रूप के बारे में आसा मिठाया नहीं प्रेम के साथ रहता है प्यासा है रूप के प्रती पाने का इच्चा है रूप को एसे रहने वाले ब्यक्ति को भी, ब्यक्ति का मन भी पतन होता है उनका मन में बार बार वीर करने का आरद वीर्य उत्पन नहीं होता है गहरी वीर्य उत्पन नहीं होता है ये तिसरी बंधन है, तिसरी बंधन क्या है? रूप के प्रती राग और है चोता है चो था बता दे यह क्या किरता है बहर पेट कानकाता है कानका के निंद से मिलने वाले सुप पे आसकत होके आलसी से एक सुप मिलता है और आलसी भी एक सुप है आलसी का सुप के आसकत होके आराम से सोते सोते रहता है वैसे रह जाएगा थो उस पे निंद पे आसकत हो जाएगा थो काउ पी के आराम करने पे प्रसन हो गया थो आसा से युप्त हो गया थो निन्द को प्रेम करेगा तो उनको उनका भी मन में वीरी उतपन नहीं होता है अब आरद वीरी उतपन नहीं होता है मन की गंदर को मिटाने के लिए आरद्ध वीरी उत्पान नहीं होने वाले चोथा बंधन क्या है निंद आलसी निंद आलसी वाम निंद पे प्रसान न करना भरपेट काव पी कि निंद से मिलने वाले सुख पे आ सकत हो कि निन आल सिखेकार निश्पर्ष होता है ना क्या इस पर्ष है सो नेकी बाद कमबलोड नेकी बाद चैन मिलता है ना उसको इस पर्ष के है तो उसी इस पर्ष पे आ सकते होगी रहने से वो भी एक बंधन है पंच माहें जहाँ कोई विक्षू हो या कोई व्यक्ति हो वो कोई देव लोग में मन लगा के रहता है हम जनम लेंगे ताव तीन समय हम जनम लेंगे तुसी इत्म उसी प्रकार कोई एक जगा चुन लिया पहले से ही हम उसी जगा पे जाके हम यह जो पालन करता सील वृत या तपाश्य या ब्रह्मचारी यह सारे चेजों का बाल से हम उसी देव लोग में देवता बनेंगे इसी प्रकार जो कोई ब्यक्ति हम इसी वृत तपाश्या ब्रह्मचारी यह सारे पुन्य से उसी देव लोग में आने देवता बन जाएंगे इसा इस रहने के लिए कोशिश करेगा तो उसका मन वीर करने के लिए बार बार आरद वीर करने के लिए हिम्मत नहीं रहता उसका मन में जिसका जो कोई व्यक्ति का मन में वीर नहीं होगा तो आरद वीर नहीं होगा तो वीर करने ते बाधक होगा तो वेशा होने वाले प ねपांच माहा बंधन है क्या है वो कोई देव था बंदने के लिए प्लैनी करकर है था एक देव लूप में पिर उसी जगा पर जाना चाहेंगे तो ज़्यादा मेहनत करने का ज़रूरत नहीं रुप जाता है तो बताया बागवान गुर्द जी जो कोई भिक्षू हो या भिक्षू नहीं हो जो कोई व्यक्ति हो उन लोग को ये पांच प्रकार की काटाचों चुबना नहीं खतम हो गया तो पांच प्रकार की बंधन भी नाश नहीं हो गया तो उसके लिए जो कोई दिन हो या रात हो किसी भी सामय आयेगा तो खुशल धरम का उन्नति नहीं होता है कुशल धर्म से वो पतन होते जाता है उन्नती की ओर नहीं बलकि पतन की ओर जाते रहता है कैसे? एक उदाहरन बताया अमा वश्या की दीन चांद आस्मान में आता है लेकिन उसी चांद को दीन हो या रात हो कभी भी आ गया तो चांद का रोश्णी नहीं दिखाई देता है रोश्णी से वो पतन हो गया चांद गोला से भी पतन हो गया आलोग से भी पतन हो गया पुरा चांद का जितना चांद का सरीर है जितना उस चांद का बोड़ी है सारे चीजों की पतन हो गया है कब? अमावश्या के दीन वैसे ही है जिसके पास ये पांच प्रकार की मन में चुबने वाले खाटा नश्ट नहीं हो गया तो पांच प्रकार की बंधन भी संपुन रूप से नश्ट नहीं हो गया तो उसके लिए जो कोई दीन हो या रात कभी भी समय आता है तो हमेशा हर पर वो पतन ही होती जाएगा उन्नती क्योर नहीं जाएगा समझ में आ गया तो भगवान बुद ने बताया जो कोई विक्षु या विक्षु नी जो कोई व्यक्ति हो ये पांच प्रकार की बंदन संपुर्णुप से नाश हो गया तो पांच प्रकार की काटा चुबना भी नश्ट कर दिया तो उसके लिए जो कोई दिन रात हो हाँ हर पर कुसर धरम से उन्नती की और जाते रहता है पतन कभी नहीं होता है वो पहला कारण क्या है ततागत भगवान बुद्ध जी के प्रती सक नहीं करता है विचकिच्चा नहीं करता है शद्धा में आता है प्रसन होता है ये पहला कारण है दुसरी कारण धरम के प्रती सक नहीं करता है और विचकिच्चा नहीं करता है स्रद्धा में आता है प्रसन होता है तिसरा आरे महा सांग के प्रती सक नहीं करता है विचिकिच्चा नहीं करता है शद्धा में आता है प्रसन होता है चोथा क्या है सील के बारे में संदेह नहीं करता है विचिकिच्चा नहीं करता है प्रसन होता है स्रद्ध में आता है इसके बाद चौता अपने आप गुस्सा नहीं करता है सीर के बारें बता है न आइसे तो फंचमा अपने कल्यान मित्रिक साथ गुस्सा नहीं करता है मिल के रहता है नराज नहीं होता है ग्रिना मन से नहीं रहता है ये पांच कारण से युक्त हो गया तो उनका मन क्लेश गंद की मिटाने के लिए आ जाता है उसका मन नम्रध हो जाता है धर्म पे आरद विर्य करने का हिमत उत्पन हो जाता है उसी वो कहा जाता है पांच प्रकार की काटा छुबना मिटा दिया कौसी प्रकार की बंद नस्ट हो गया है पहला है पांच कामे की प्रति मिटा दिया आशा नाश कर दिया पांच कामे के प्रेम करता है नहset करता है प्यासा नहीं है इसी प्रिकार रहने से थाता दुस्रा खार्म क्या है? सरी के बारे में रागी नहीं होता है और आशा नहीं करता है प्रेम नहीं करता है सरी के प्यासा नहीं है इसरा क्या है? रोप रोप के बारे में रागर नहीं होता है आसरत नहीं होता है और प्रेम नहीं करता है, रूप की प्रतीप प्यासा नहीं है चोथा क्या है? भरपेट खाव पी के निंद से मिलने वाले सुप प्यासत होगे सोता है, आराम से सोता है, आराम करता है पांचमा क्या है? कोई एक देव लोग में मन लगा के रहता है अपना करने वाले सारे महनत का फल उसी देव लोग में जनम लेने के लिए खोशिश करता है, लगाता है ये पांच कारण वो ऐसा मन लगाता नहीं है पहला है पांच काम गुन के प्रती राग नहीं है दूसरा सरी के प्रतिराग नहीं है तिसरा रूप के प्रतिराग नहीं है चोता भरपेट का के सोता नहीं है भरपेट काता है लेकिन भरपेट का के वो दिहान करता है या कुछ काम करते रहता है सोने के जगा नहीं देता है पंच माहें देवलोग की मन नहीं लगाता है वो प्रयास करता है देवलोग में नहीं अरहत्त की लिए ऐसे होने से ये पांच प्रकार की बंधन उस ब्याक्ति से नस्ट हो गया है ये पांच प्रकार की काठा खाटा चुबना नस्ट हो गया तो चुबने वाले खाटा नस्ट कर दिया तो पांच प्रकार की थता पांच प्रकार की बंधन भी नाश कर दिया तो उसके लिए जो कुछ दीन हो या रात आ जाएगा हमेशा कुशर धर्म की उन्निती होती रहता है वो प्रसंद होना पड़ेगा वो चाहे चाहे था भी नहीं चाहे था भी उसको आ जाता है धर्म पे आगे बढ़ता है दीन रात कुसल धर्म बढ़ते रहता है ये एसा है पूर निमा के दीन आस्मान में चांद आ जाता है वो चान्द के लिए दीन हो या रात हो कभी भी कोई भी समय पे चान्द पूरा गोलाकार है प्रसंद है तता चान्द प्रकाश में है पूरा संपूर्ण चान्द का सरीर भरा हुआ है वैसे जो कोई बिक्षु बिक्षुनी हो या कोई ब्याक्ती हो ये पांच प्रकार की चुबने वाले खाटा नश्ट कर दिया तो पांच प्रकार की बंधन नाश्ट कर दिया तो उनके लिए जो कुछ रात हो या दीन हो किसी भी टाइम हो हार पर कुसर धरम से उन्नती की और जाता है कभी पतन की और नहीं जाता है यह सूत्र उपदेश का नाम क्या था जेतो खिल सूत्र